जो हमारा विषय है आज का, बड़ा महत्वपूर्ण विषय है, क्योंकि यह विषय इसलिए क्योंकि यह विषय व्यक्ति को कर्म करने के लिए प्रेरित करता है, अगर वो सही प्रकार से उस विषय को जानने का प्रयास करेगा तो। ठीक है, तो, तो आज के विषय का नाम है बत्तीस महापुरुष लक्षण। इस विषय को समझने की कोशिश कीजिए। इसे कहा जाता है बत्तीस महापुरुष लक्षण। हम ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये जो बत्तीस लक्षण होते हैं यह सिर्फ आ, आ, buddha में होते हैं। अक्सर मैंने सुना है लोगों को ये कहते हुए कि बत्तीस buddha के बत्तीस महापुरुष लक्षण, पर ये लक्षण सिर्फ महाबुद्ध में ही नहीं होते हैं। ये बात समझिए आप, ये किस किस किन किन में पाए जाते हैं हम आगे पढ़ेंगे। और इन जो लक्षणों के बारे में पढ़ रहे हैं ये कोई गुणवाचक लक्षण नहीं है, यह शारीरिक लक्षणों के बारे में हम आज जानने का प्रयास करेंगे कि जो शारीरिक लक्षण होते हैं जिनको देखकर ही उस समय के कई सारे लोगों ने जाना कि ये buddha है क्या। हाँ, ज्ञान से तो ऐसा नहीं, buddha के समय में कई सारे लोग ज्ञानी लोग थे। हम देखेंगे उस समय बासठ पंथ थे और बासठ पंथों में भी जो अपने छह पंथ थे, अपने अजित के स्कंबल वगैरह वगैरह, संजीत वेल्टी पुत्र वगैरह, इनके भी ये भी बहुत विद्वान लोग थे। तो ऐसा नहीं कि buddha को सिर्फ उनकी विद्वत्ता के कारण जाना गया, पर उस समय जो buddha जो शब्द था या buddha को लेकर जो buddha की जो संकल्पना थी वो भी प्रचलित थी। उस समय के लोगों को पता था कि buddha समान भी कोई एक व्यक्ति हो सकता है इस संसार में, क्योंकि शास्त्रों में, पुराणों में उनके या उनके ऐसे श्रुतियों में चलते आ रहा था कि एक buddha समान व्यक्ति होता है। तो उनके शास्त्रों में ऐसा दिया जाता था कि जो कोई buddha होता है उसमें से बत्तीस लक्षण देखे जाते हैं। तो उस समय के दूर दूर के लोग एक दिन तो अपना शिष्य कहता जा रहे थे, देख क्या रहा है, में buddha हुआ है क्या? तो शिष्य पूछता है उसको कि गुरुदेव मैं कैसे पहचानूंगा कि वो buddha है? तो वो कहता है कि देख ऐसे buddha में बत्तीस पुरुष लक्षण होते ही हुए, buddha के ऐसे महापुरुषों के जो महापुरुष होते हैं, जो पूरे विश्व पे राज करने वाले थे, जिनके पूरे विश्व जानने वाला होता है, उनके से बत्तीस लक्षण होते शरीर में। ये बत्तीस लक्षण उनमें होंगे तो समझ जाना कि वो क्या होंगे, buddha होंगे। तो वो गया और छह महीने भगवान के पास रहा और एक एक लक्षण देखा भगवान का, और उसने माना कि हाँ यह तो क्या है, buddha है। तो इन बत्तीस लक्षणों के आधारों पर उस समय कई सारे लोगों ने क्या किया, यह जाना कि यह buddha है। यहाँ तक कि जब सिद्धार्थ की भविष्यवाणी की गई थी उन आठ ब्राह्मणों ने, उन आठ ब्राह्मणों ने जो भविष्यवाणी की थी वो भी इन बत्तीस लक्षणों के आधार पर ही की थी। ये बत्तीस लक्षण में से कुछ लक्षण उनको दिखे थे और ये दु-, ये दुर्लभ लक्षण देख के उन लोगों ने कहा था कि नहीं, ये क्या होगा, एक तो buddha होगा, तो चक्रवर्ती सम्राट होगा। इसे, इसे, इसे इंग्लिश में कहा जाता है the marks of a enlightened man, ज्ञान प्राप्ति, बुद्धत्व या ऐसे महापुरुषों के बत्तीस चिन्ह। अभी बत्तीस ये शब्द जो है बौद्ध साहित्य में बहुत बार देखने के लिए आता है। एक तो बत्तीस महापुरुष लक्षण, फिर बत्तीस अशुभ, बत्तीस शरीर के गंदगियां, ऐसे वगैरह वगैरह। पर यहाँ पे हम पढ़ेंगे बत्तीस महापुरुषों के लक्षण, ठीक है। तो यह पढ़ा भी होंगे आपके, जब आप सुत्ता पढ़ते हैं तो एच संबुद्धा अनेक सत्त कोटियो सब्बे buddha समा समा सब्बे buddha महिंदिका, कि अट्टाटी सुत्ता में आता भी है कि अक्सर मैंने देखा है कि कुछ कुछ लोग बोलते हैं अरे हमारे जो बुद्ध थे वही परफेक्ट बुद्ध थे, इसके पहले जो चौबीस बुद्ध हुए हैं या अट्ठाईस बुद्ध हुए हैं वो उतने ताकतवर नहीं थे या उतने सम्यक या उतने परिपूर्ण नहीं, नहीं थे, बल्कि जो हमारे बुद्ध है तो वो बड़े परफेक्ट थे। तो लोग मैंने सुना है कि हमारे बुद्ध, तुम्हारे बुद्ध, पहले के बुद्ध, अभी के बुद्ध, इस प्रकार से भेद नहीं करना चाहिए। हम कहते भी है ये च buddha अतीता च ये च buddha अनागता पच्चुपन्ना च ये buddha अहं वंदामि सर्वदा, कि हमारे लिए सभी बुद्ध समान होते हैं। वो बुद्ध है हमारे लिए परिपूर्णता है। वो बुद्ध होगा सिद्धार्थ गौतम से तो उतना मतलब ही नहीं है हमें, वो बुद्ध है हमारे लिए ही परिपूर्णता है। और इसमें ये नहीं होता कि ये बुद्ध ज्यादा ताकतवर, वो बुद्ध कम ताकतवर, ऐसा नहीं। सभी सब्बे buddha समा समा सब्बे buddha महिंदिका, सारे बुद्ध समान होते हैं। आप ऐसा नहीं कह सकते कि ये बुद्ध ज्यादा ताकतवर है, वो बुद्ध कम ताकतवर है, या ये बुद्ध ज्यादा ज्ञानी है, वो बुद्ध ज्यादा ज्ञानी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जो भी कोई बुद्ध होने वाला होता है सम्यक संबुद्ध, वो चार आर्य सत्य को जानने पर ही, अनुभव के स्तरों पर जानने ही, प्रतीत्य समुत्पाद के जानने पर ही, प्रत्यय समुत्पाद के बोध पर ही, और तीस पारमिता पूरे करने पर ही क्या होता है, बुद्ध होता है। सभी में समानता होती है। बस अंतर किन, किन, किन बातों में होता है बुद्ध के, कि किसी किसी बुद्ध की आयु ज्यादा होती है तो किसी किसी बुद्ध की आयु कम होती है। जैसे सम्यक संबुद्ध ये गौतम बुद्ध है, इनकी आयु अस्सी साल थी, तो किसी किसी बुद्ध की आयु अस्सी लाख कल्प होती है, तो अस्सी हजार सॉरी अस्सी हजार साल होती है किसी किसी बुद्ध की आयु, तो किसी किसी बुद्ध के दस दस हजार साल, बीस बीस हजार साल ऐसा होता है। तो ये आयु में अंतर होता है। और दूसरी बात जो होता है, तो किसी किसी बुद्ध की एक हाथ स्पेशल उनके पुण्य कर्म के कारण ज्यादा अच्छी ये हो जाती है भिन्नता। जैसे कि एक बुद्ध, ऐसा कहा जाता है कि एक बुद्ध के समय में छह महीने रात और छह महीने दिन हुआ करता था। जैसे कि आज एंटार्क्टिका, एंटार्क्टिका में आज भी छह महीने दिन होता है और छह महीने रात होता है। तो ऐसा कहा जाता है कि एक बुद्ध के समय में छह महीने दिन था और छह महीना रात रहा करती थी। तो उनका ऐसा कर्म था, उन्होंने एक कर्म किया था अपने पूर्व के जन्म में वो वाले बुद्ध ने, कि उस कर्म के प्रताप से यब वो उनके आने से लगता था कि प्रकाश आता था, उनकी आभा इतनी थी कि उनकी आभा से लगता था कि वो आ गए तो उससे लगता था सूरज उग गया है। यहाँ तक कि उनकी आभा के कारण फूल खिलते थे, जिस प्रकार कमल के सूरज की पहली किरण से या पंछी कैसे सूरज उगते बराबर घर से निकलते थे, तो उनके आने से वैसे पंछी लोग अपने घर से निकलते थे।
सूरज फूल खिलते थे, कमल खिलते थे। तो उनका पुण्य कर्म का प्रताप था, क्योंकि उन्होंने एक जन्म में कि एक ऐसी अंधेरे गुफा थी, वहां पे भिक्षु लोग पढ़ने का प्रयास कर रहे थे, पर इतना अंधेरा होने के कारण भिक्षु पढ़ नहीं पा रहे थे। तो वो buddha जब वो तो अवस्था में था, तो उसने अपने आप को पट्टी से लपेटा था, अपने ऊपर तेल वगैरह डाला था और अपने आप को जला दिया था ताकि मेरे अग्नि से इनको रोशनी मिले और ये लोग पढ़ पाए ढंग से। तो उस पुण्य कर्म के प्रताप से वो वाले buddha में ये विशेष गुण था कि वो सूरज समान उनकी आभा थी। बस इसी का अंतर होता है, बाकी सभी buddha ज्ञान में समान होते हैं, सभी buddha की ताकत भी क्या होती है, समान होती है। तो आपको ये बात समझनी होगी, सब्बे buddha समा समा, सारे buddha समान होते हैं, बस दिखने में अलग हो सकते हैं और उनकी उम्र में अंतर हो सकता है उनके जीवन में, ठीक है। अभी उपेता buddha धम्मे ही अठारह सही नायका बत्तीसंग लक्षण पेता सीतानु व्यंजनादरा। ये नायक अठारह प्रकार के buddha धम्म से युक्त होते हैं। इसके अलावा इनमें बत्तीस महापुरुष लक्षण होते हैं और इसके अलावा शायद से आपको पता होगा या नहीं पता, लेकिन buddha में ना सिर्फ बत्तीस महापुरुष लक्षण होते, इसके अलावा अस्सी अनुव्यंजन लक्षण भी होते हैं। बत्तीस महापुरुष लक्षण उनको महापुरुष लक्षण इसलिए बोलते हैं कि वो ऐसे बाहरी रूप से दिख जाते हैं, दूर से भी दिख जाते हैं कि ये बत्तीस मतलब हाईलाइट हो जाते हैं, जल्दी से दिख के गिरते हैं बत्तीस महापुरुष लक्षण। पर इसके अलावा ऐसे अस्सी अनु छोटे छोटे लक्षण भी होते हैं जो डायरेक्टली दिख के नहीं गिरते। तो ऐसे बत्तीस वो महापुरुष लक्षण और अस्सी छोटे छोटे लक्षण, ऐसे कुल मिला के इतने लक्षण होते buddha में शारीरिक रूप से। अभी अभी यह जो लक्षण है इसे समुद्र शास्त्र कहा जाता है। ये लक्षणों की जो विद्या है इसे समुद्र सामुद्रिक शास्त्र के नाम से जाना जाता है, जिसमें मुखमंडल तथा संपूर्ण शरीर के अध्ययन की विद्या होती है। जिसमें मुखमंडल वगैरह देख के क्या होता है, शरीर के आकृति वगैरह देख के बताया जाता है कि इसकी क्या गति होने वाली है, ये क्या इसका होने वाला है। जैसे सिद्धार्थ के बारे में देख के बताया था। ज्योतिष शास्त्र यह समुद्र ऋषि द्वारा फैलाया गया, इस कारण इसे समुद्र शास्त्र कहते हैं। ये जो ये जो शास्त्र है उस समय एक समुद्र नाम के ऋषि हुए थे, उनके द्वारा ये शास्त्र फैलाया गया था, इसलिए इसे समुद्र शास्त्र कहते हैं। कौंडिन्य, जिसने सिद्धार्थ के सिर्फ माथे के बाल हटा के देखी यह भविष्यवाणी की थी कि समुद्र ज्ञान में सबसे अग्र उन आठ ब्राह्मणों में और उम्र में सबसे छोटा था। अभी आपको पता होगा उन आठ ब्राह्मणों ने, उन आठ ब्राह्मणों में से सात ब्राह्मणों ने buddha की दो भविष्यवाणी की थी। एक तो ये भविष्य में क्या होगा, चक्रवर्ती सम्राट होगा, या दूसरा क्या हो सकता है, यह होगा buddha. तो उन लोगों ने दो लक्षण देखे थे। एक तो सबसे पहले वो उसकी बच्चे के उंगली उठा के देखी थी और दूसरे माथे के बाल हटा के देखे थे। ये दो गुण दे, ये दो लक्षण देख के क्या किए थे, उन्होंने भविष्यवाणी की थी कि ये क्या होंगे, buddha होंगे, चक्रवर्ती सम्राट होंगे। क्योंकि यहाँ पे जो होता है buddha के जो होता है, buddha की उंगलियों के बीच में बदक समान झालर होते हैं।
तो ये एक लक्षण हो गया। दूसरा माथे पे यहाँ पे एक चिन्ह होता है, तो ये एक लक्षण हो गया। तो ये दो लक्षणों को देख के उन्होंने भविष्यवाणी की थी। लेकिन कौंडिन्य जो उम्र में उन आठों ब्राह्मणों में सबसे छोटा था, उस कौंडिन्य ने सिर्फ माथे के बाल हटा के देखे और कहा कि नहीं, ये तो बुद्ध ही होगा, उसकी भविष्यवाणी। और वो आठों ब्राह्मणों का, सातों ब्राह्मणों का ऐसा मानना था कि कौंडिन्य भले ही हमसे उम्र में छोटा होगा, पर समुद्र ज्ञान में हमसे ये क्या है, श्रेष्ठ है। तो ऐसा क्या लक्षण कौंडिन्य ने देखा जो सातों ब्राह्मण नहीं समझ पाए, वो हम आगे पढ़ेंगे। मुझे रिमाइंड दिलाइएगा अगर मैं भूल गया तो। फिर कौंडिन्य, ये वही कौंडिन्य है जिसने भविष्यवाणी की और सटीक हुई। आगे जाके यही कौंडिन्य गुरु भी बना और आगे जाके गुरु भाई भी बना और आगे जाके सबसे पहला शिष्य भी बना कौंडिन्य। ये कौंडिन्य का ही पुण्य था। अभी यह जो होते हैं, तो अभी आप देखिए बत्तीस महापुरुष लक्षणों से, अभी जिस किसी व्यक्ति में ये बत्तीस महापुरुष लक्षण होंगे उसके दो ही गति हो सकते हैं। एक तो चक्रवर्ती सम्राट होगा, नहीं तो वह सम्यक संबुद्ध होगा। अगर वो गृहस्थ रहता है तो वो चक्रवर्ती सम्राट होता है, मतलब उसका समुद्र तट तक राज्य होता है, पूरे जम्बूद्वीप पे, पूरे जम्बूद्वीप पे क्या होता है, उसका राज्य होता है। इसके नहीं, अगर वो गृहस्थ नहीं रहता है तो वो क्या होगा, सम्यक संबुद्ध होगा। ये कंडीशंस रहती है। अभी चक्रवर्ती सम्राट जो है, अभी मैं चक्रवर्ती सम्राट के बारे में यहाँ पे नहीं बताऊंगा, ये सिर्फ थोड़ा सा बता रहा हूँ, इसके बारे में फिर किसी और दिन क्लास लूंगा। अभी चक्रवर्ती सम्राट को लेके अशोक सम्राट के बारे में बहुत कहा जाता है कि वो चक्रवर्ती सम्राट है। नहीं, वो चक्रवर्ती सम्राट नहीं था। आपको बता दूं मैं क्यों, क्योंकि चक्रवर्ती सम्राट के गुण होते हैं। धार्मिक धर्म आचरण से संपन्न चक्रवर्ती राजा होता है और वे सभी जनपदों के सर्वोच्च राज पद पर स्थित प्राप्त करता है। चारों चतुर्थ तक समुद्र पृथ्वी तक विजेता एवं सातों रत्नों से युक्त होता है। तो जो कोई चक्रवर्ती राजा होने वाला होता है वो कैसा होता है, वो समुद्र तट तक राज्य करता है। और इसके अलावा उसके पास ये सात रत्न होते हैं, चक्र रत्न, हस्ती रत्न, अश्वरत्न, मणिरत्न, स्त्री रत्न, गृहपति रत्न और परिनायक रत्न। ये सात प्रकार के क्या होते हैं, उसके पास रत्न होते हैं, रथ रथ होते हैं चक्रवर्ती राजा के पास। और चक्रवर्ती जो राजा बन होता है वो कभी भी तलवार की नोक पे नहीं जीतता राज्य को, ये बात ध्यान तो चक्रवर्ती अशोक सम्राट चक्रवर्ती राजा नहीं था। और चक्रवर्ती सम्राट में भी ये बत्तीस लक्षण होते हैं। मैंने आपको पहले बताया कि सिर्फ बुद्ध में नहीं होते, ये जो चक्रवर्ती राजा होने वाला होता है उसमें भी ये बत्तीस महापुरुष लक्षण होते हैं।
अभी सबसे पहला लक्षण सुप्रतिष्ठित पाद, यह सबसे पहला लक्षण है। मतलब सम रूप से भूमि पर पड़ते हैं और उठते हैं। ये जो उनके पैर होते दिख रहे हैं आपको समतल, ये देखिए इधर लिखा भी है नॉर्मल फिट। तो ये जो नॉर्मल फिट होते हैं ये ऐसे होते हैं, बीच में से क्या होते हैं ऐसे ये होता है। अगर आप लोग अभी सभी, आप सभी अगर अपने पैर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि जो आप लोगों के पैर है वो कैसे है, ऐसे बीच में से ऐसे खुले हैं, है ना, ऊपर ही ओर है। लेकिन जो buddha होते हैं उनके पैर ऐसे पूरे सपाट होते हैं, देख रहे हैं आपको, ऐसे पूरे उनके पैर, पूरे की पूरा पूरा पैर उनका जमीन को टच करता है। तो ये क्या होता है, ये buddha या चक्रवर्ती सम्राट का ये लक्षण होता है। अगर buddha या चक्रवर्ती सम्राट होने वाला है तो ये होगा। ऐसे भी आज भी कई सारे लड़कों में या लड़कियों में देखने के लिए मिलते हैं ये पैर सपाट। सिर्फ एक लक्षण होने से या एक दो लक्षण होने से कोई buddha नहीं होता है, ठीक है। तो एक दो लक्षण मिलते हैं। तो, तो एक दो ये तो लक्षण कैसे आते हैं, ये उनके पूर्व जन्म के, ऐसा नहीं कि buddha होने वाले इसलिए देवता लोग उनको वो देते हैं लक्षण, buddha होने वाले हैं तो उनको सुंदरता मिलती है, नहीं, ऐसा नहीं है। दरअसल ये जो पुण्य कर्म है ये उनको उनके पूर्व जन्म में वो जो कई जन्मों से पुण्य कर्म करते आ रहे हैं, उस पुण्य कर्म के इंक्रीमेंट में फल स्वरूप उनको ये लक्षण प्राप्त होता है, बोनस के स्वरूप आप बोल सकते हैं इसके। तो ऐसा क्या होता है, तो अपने पूर्व जन्म में ये तीन प्रकार के कायिक कर्म करते हैं। ये तीन प्रकार के कायिक कर्म करने के कारण उनको ये इस जन्म में ये ऐसे सपाट पैर मिलते हैं। तो कौन से तीन कर्म है? सबसे पहले दान करते हैं, दूसरा शील या उपोषध का पालन करते हैं, और तीसरा अपने माता पिता की क्या करते हैं, सेवा करते हैं, माता पिता या श्रमण ब्राह्मणों के। तो इन तीन कर्मों के कारण उन्हें लक्षण प्राप्त होता है। और ये तीन कर्मों के फल स्वरूप उनका जिस किसी को ये लक्षण होते हैं उसको ये फल प्राप्त होता है। अगर चक्रवर्ती सम्राट होगा तो उसको कोई शत्रु हरा नहीं पाएगा, और अगर buddha होता है तो बहरूनी और आंतरिक दोनों शत्रुओं से विजय प्राप्त करता है। मार ब्रह्मा सभी पे वो क्या प्राप्त कर लेता है, विजय। अब यहाँ पे ये बात आप देखिए कि ये तो पूर्व जन्म में कर्म है, तो पूर्व ये कर्म करने के कारण उनके इस जन्म में उनको ये बेनिफिट मिलता है कि उनको कोई हरा नहीं पाएगा, वो जिस भी क्षेत्र में जाएंगे वो हर क्षेत्र में जीतेंगे, ये फल है। पर ये शारीरिक लक्षण जो सुंदरता उनको जो प्राप्त हो रही है ये बोनस है, ये इंक्रीमेंट के रूप में उनको मिल जाता है कि भाई ये किया है तो ये भी मिल जाता है उनको। तो ये जो कर्म है, तो जिस किसी के ये सपाट पैर है, आप ऐसा कह सकते हैं शायद से अगर उसके पुण्य कर्म अच्छे हैं तो उसने ये पूर्व जन्म में पुण्य कर्म किए होंगे, इसलिए ऐसे पैर मिले उसको। और अगर ऐसे पैर है तो शायद से ऐसा हो सकता है कि उसको कोई हराएगा नहीं, वो किसी भी चीज में पार्टिसिपेट करे तो उसे हराने वाला नहीं होगा। और आपने देखा भी होगा अपने जीवन चक्र, जीवन में कैसे लोग होते हैं कभी हारते ही नहीं, जब भी जाएंगे हर इसमें क्या होंगे, जीतते छे जीतते छे। तो ये उनका पुण्य कर्म का फल होता है। तो ये पहला लक्षण सुप्रतिष्ठित पाद, मतलब पूरे समतल उनके पैर होते हैं।
दूसरा लक्षण, पादतल चक्र, अर्थात पैरों के नीचे चक्र अंकित होता है। दिख रहा है ये आपको चक्र? ये ऐसा उनके पैरों के नीचे क्या होता है? चक्र अंकित होता है। और ये चक्र कैसा होता है? हजार आरों से युक्त होता है, मतलब इसमें हजार डंडिया होते हैं। कितने डंडिया होते हैं? सॉरी, कितने डंडिया होते हैं उनमें? हजार डंडिया होते हैं। ऐसे चौ-, चौबीस नहीं या बारह नहीं, इसमें पूरे हजार डंडिया होते हैं। और नाभि नेमी से युक्त होता है, मतलब पूरा स्पष्ट होता है। बीच का सेंटर, बाजू की बॉर्डर वगैरह पूरी क्या होती है? स्पष्ट होती है। और यही लक्षण देख के जो मागंदनिया है, उसके पिता ने बोला था कि नहीं ये तो ब्रह्मचर्य होने वाला है। याद है ना उसको? वो, वो, वो मागदनिया को buddha बहुत पसंद आते हैं, बहुत पसंद आते हैं। तो वो अपने माता पिता के पास जाती है कि जाइए मेरे लिए उनका रिश्ता मांगिए। तो जब उसके माता पिता जाते हैं रिश्ता मांगने के लिए, तो buddha वहां से पहले ही निकल चुके होते हैं। तब वो बोलते, तब वो देखते कि buddha तो यहाँ पे है नहीं। तब तो जो थोड़ी देर पहले ही बरसात आई रहती है, तो भगवान buddha के पैरों के निशान वहां पे जमीन पे छपे होते हैं। तब वो बोलते पत्नी की चलिए हम इन पैरों का, पैर के जो निशान है इनका पीछा कर करते जहाँ पे buddha होंगे वहां पे जाते हैं। तब वो पैरों के जो निशान छपे होते हैं मट्टी पे, उन निशानों को देखते हुए ब्राह्मण अर्थात उस पत्नी का, उस, उस, उसका पित, उसका पति कहता है कि भाग्यवान, ये जो उसके जो पैरों के जो चिन्ह बता रहे हैं, ये चिन्हों को देख के बता रहे हैं किसी भी स्त्री से मोहित नहीं हो सकता है, इसे कोई भी स्त्री अपने कब्जे में नहीं कर सकता, यह अखंड रूप से ब्रह्मचर्य का पालन करेंगे। तो यही वो लक्षण है जिसको देख के मागदनिया के पिता ने पहले ही कह दिया था कि ये तो स्त्री से बिल्कुल भी नहीं फंसने वाला है। पर फिर भी वो जाते हैं, कहते हैं, और तब buddha कहते हैं कि अरे मुझे विश्व की सबसे सुंदर कन्या कौन है? मार की कन्या है, वो नहीं लुभा पाई तो तेरी कन्या क्या है रे, जो मल मूत्र से भरी पड़ी है, जो गंदगी से भरी पड़ी है। फिर भगवान उसे उपदेश देते हैं उन उसके माता पिता को, और दोनों माता पिता प्रवजित हो जाते हैं। तो इस घटना के बाद से मागंदनिया के मन में बहुत द्वेष आता है और जाकर यही समावती के कत्ल का कारण बन जा बनती है। तो यही वो लक्षण है। तो इसे पैरों पे चक्र अंकित होता है, दिख सकता है आपको। देखिए आज भी कुछ इमारत में बुद्धिस्ट आर्कियोलॉजी में ये आपको दिखेंगे ऐसे पैर छपे हुए हैं जिन पे चक्र अंकित है, तो buddha का लक्षण होता है। तो ये जो लक्षण है उनको किस कर्म के कारण प्राप्त होता है? अपने पूर्व जन्म में जनता को भय उद्विग्न से दूर करते हैं, धार्मिक रक्षावरण का विधान करते हैं और सपरिवार विधि पूर्वक दान करते हैं। तो ये जो पुण्य कर्म है, ये पुण्य कर्म के कारण उनको ये लक्षण प्राप्त होता है। जैसे बाबा साहब ने हमें किया ना, बाबा साहब ने क्या किया, हमारा भय और उद्विग्न खत्म किया।
और ना सिर्फ हमारा भय खत्म किया बल्कि हमें धार्मिक रक्षावरण भी प्रदान किया। मतलब हमें धार्मिक रिलीजियस प्रोटेक्शन भी उन्होंने संविधान में क्या किया, प्रदान किया इतने सारे कोटि लोगों को। तो ऐसे ही काम हर बोधिसत्व करता है अपने पूर्व जन्म में कि जनता को भय से दूर करता है, ना सिर्फ भय उनका हटा देता है बल्कि उनको ऐसा लॉ, ऐसा कानून भी, ऐसा रक्षण भी दे देता है जिससे उनकी धार्मिक रक्षा हो। तो ये देखिए, और सपरिवार, परिवार के साथ क्या होता है, विधि पूर्वक दान करता है। होते हैं ना कुछ कुछ लोग, देखिए कहीं भी जाएंगे तो पूरे परिवार के साथ दान करेंगे, पूरा परिवार मिलकर दान करेंगे। तो ये तीन प्रकार के अपने पूर्व जन्म के पुण्य कर्म के कारण उनको लक्षण प्राप्त होता है। और यह जो लक्षण होता है, इस लक्षण के प्रभाव से उनका विशाल परिवार होता है। अगर चक्रवर्ती सम्राट होगा तो विशाल परिवार होगा, गृहपति, मंत्री, कोषाध्यक्ष, सेनापति वगैरह वगैरह, ऐसे उनके सभी इसमें उनके अपने परिवार के लोग होंगे। अगर buddha होता है तो महान परिवार होगा, जैसे महान भिक्खु संघ, भिक्खुनी संघ, उपासक, देवनाथ वगैरह, ऐसा महान परिवार। आप भी देखो आजकल कैसे बहुत आज के होते ऐसे कि इनका बहुत बड़ा परिवार होता है, सब लोग मिलकर रहते। मैं जब नागपुर में था तो ऐसे कुछ मैंने परिवार देखे, तो उनका बहुत बड़ा परिवार है और पूरा का पूरा परिवार कुशल अच्छे से रहता है, है ना। तो ये ऐसा, ये जो जिनका बड़ा परिवार था, आप देखो कुछ कुछ लोग होते हैं जिनके माँ बाप बचपन में मर जाते हैं, जिनका पूरा परिवार। हम, मैं जब नागपुर में था तो नागपुर में होते हुए एक अनाथ आश्रम में हम आए दिन वहाँ पे किताबें, नए किताबें या बच्चों को कपड़े वगैरह डोनेट करते थे। वहाँ पे आए दिन हम कुछ ना कुछ जगह देते थे। तो वहाँ पे एक बच्चा था, एक लड़का था, उसका एक छोटा भाई था और एक बहन थी। तो उस दिन एक दिन उस घर में पार्टी थी, है ना, बर्थडे की। तो ये तीनों गए थे गार्डन में और पूरा का पूरा परिवार आया था घर में। तो जब ये तीनों गार्डन में गए तो उसे घर में हो गया सिलेंडर फट गया और पूरा का पूरा परिवार, पूरा का पूरा खानदान उसमें मर गया और इसे तीन लोग बचे। और तीनों में भी दो भाई अलग अलग अनाथ आश्रम में और एक बहन अलग अनाथ आश्रम में। तो देखिए, तो अगर पुण्य कर्म नहीं हो तो परिवार की भी संपत्ति प्राप्त नहीं होती। पारिवारिक संपत्ति प्राप्त करने के लिए भी पुण्य कर्म चाहिए। तो इसके पास परिवार है, अच्छा परिवार है, उसने अपने आप को सौभाग्यशाली मानना चाहिए कि आपको इतना अच्छा परिवार प्राप्त हुआ है, है ना। क्योंकि ये भी पुण्य कर्मों से प्राप्त होता है परिवार भी। तो उस परिवार का भी अपने सम्मान करना चाहिए और उसमें विशेष विचरण करना चाहिए कि कुछ कुछ लोग के पास तो परिवार भी नहीं होता है। तो ये एक पुण्य कर्म है। दूसरा लक्षण। तीसरा, आयत पाशिंगता और दीर्घ अंगुल और एक आहार कात्र। तो ये जो लक्षण होता है, उनकी जो उंगलियां होते हैं वो काफी लंबे होते हैं। आप देखो आज भी जो ओशो या बड़े बड़े दार्शनिक लोग हैं, जो बड़े बड़े सदगुरु है, धार्मिक गुरु है, आप देखिए उनके उंगलियां बहुत लंबे होते हैं। या जो बहुत विद्वान होते हैं ना, जैसे मेरे कॉलेज में एक फ्रेंड था, वो ही वॉज लाइक बहुत ही विद्वान था, वो खतरनाक, इतनी छोटी उम्र थी, वो अठारह उन्नीस साल का था, लेकिन उसको पूरा का पूरा नॉलेज था, उसका स्वभाव तो पूरा buddha समान ही था, एकदम शांत वगैरह, और उसकी उंगलियां भी काफी बड़े। तो जैसे जो महान एकदम आध्यात्मिक लोग या पूरे ज्ञान से संपूर्ण लोग होते हैं, उनके ऐसे उंगलियां बड़े होते हैं।
तो जो buddha के थे उनकी उंगलियां क्या थे, बड़े थे, और तो उनकी जो एड़ी रहती है वो काफी विस्तृत रहती है उनकी एड़ी, और उंगलियां काफी लंबी होती है, ठीक है। तो ये क्या होता है, तो अपने पूर्व जन्म में वो कभी जीव हत्या करते, कभी जीव हत्या नहीं करते। हम कहते ना, कभी चींटी मार देंगे, कभी मच्छर मार देंगे हाथों से, मजे ले लेके मारेंगे, कभी किसी को मार देंगे अपने उसके लिए, तो वो जीव हत्या नहीं करते। और कभी भी दंड एवं शस्त्र का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हम तुरंत हथियार का इस्तेमाल करते थे किसी को मारने के लिए, तुरंत लकड़ी हाथ में आ जाती है, या तुरंत किसी को मारने के लिए हथियार देखते हैं, कुछ फेंक के मार देंगे, लेकिन वो अपने दंड शस्त्र का हमेशा के लिए परित्याग कर देते। सोचिए आप, आप मेरा संकल्प लीजिए ऐसा कि मैं भी जन्म में या अपने जन्म में कभी भी दंड का इस्तेमाल नहीं करूंगा। और महिलाएं तो बेलन हाथ में रहता चाहिए उनके, है ना। इसके अलावा लज्जा एवं दया, और हमेशा क्या करते हैं, लज्जा और दया के साथ अपना क्या करते हैं, व्यवहार रखते हैं। तो ये पूर्वजन्म के पुण्य कर्म के कारण, इस पुण्य फल से उनको ये उंगलियां और विस्तृत एरिया, ये तीन लक्षण उनको इस पुण्य कर्म के कारण प्राप्त होते हैं। तीनों लक्षण एक साथ प्राप्त होते हैं, ऐसा नहीं कि एक भी लेंगे दूसरा नहीं, ये तीनों लक्षण उनमें क्या होंगे, समान रूप से पाए जाएंगे। तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से क्या होता है, चक्रवर्ती सम्राट होंगे तो उनका जीव काफी लंबे समय तक जीते हैं, चीरकाल तक जीवन होता है, उन्हें कोई मार नहीं सकता, कोई उनकी हत्या नहीं कर सकता। और buddha होने पर भी, जैसे कि आप, आप भी देखो ऐसे कैसा राजा हुए हैं जो बहुत लंबा जिए है और उनको कोई हरा नहीं पाया, कोई मार नहीं पाया। जैसे अपने अकबर, वो भी काफी लंबा जिए, बहुत लंबा जिए ऐसे। और अभी थाईलैंड, थाईलैंड के राजा, जो भी इसके जो पूर्व के राजा थे, उनको तो बोसो तो माना जाता है थाईलैंड में, वो भी बहुत लंबा जिए, अब तक के सबसे लंबा जीने वाले राजा थे थाईलैंड के राजा, सेकंड नंबर पे सबसे लंबा जिए। और buddha हुआ तो उन्हें कोई मार नहीं सकता। आपको पता होगा कि अरहंत की हत्या की जा सकती है, लेकिन buddha की हत्या नहीं की जा सकती। इसकी आपको देखने के लिए मिलेगा कि देवदत्त ने तीन चार बार प्रयास किया buddha को मारने का। एक बार पागल हाथी छोड़ा, एक बार पहाड़ी के ऊपर से पत्ता छोड़ा, है ना, एक बार आ, निशाने तीर तीरंदाज लोग रखा उनको मारने के लिए, पर तीनों में कोई, तीनों के तीनों क्या रहे, न, असफल रहे, कोई उनको मार नहीं पाया। क्यों? क्योंकि उनके पूर्वजन्म के पुण्य कर्म रहते हैं। इन पुण्य, उन्होंने कभी किसी की हत्या नहीं की, कभी दंड शस्त्र का उपयोग नहीं किया, और हमेशा लज्जा और दया के साथ व्यवहार किया है। इस पुण्य कर्म का उन्होंने कोई मार नहीं पाया उस जन्म में, जिसे इंग्लिश में लॉन्ग फिंगर्स भी कहते हैं, ठीक है। सप्त उस्तता, छठवां लक्षण। सप्त उस्तता मतलब होता है सात स्थानों में उनका मांस उभरा होता है। तो कौन से सात स्थान? दो हाथ दिख रही है यहाँ पे, यहाँ पे जो होता है हमारा तो ये मांस अंदर दबा हुआ है, लेकिन उनका जो होता है हाथ, यहाँ पे अच्छा मांस भरा होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे फोटो में। इसके अलावा ये कंधों पे, यहाँ पे भी क्या होता है, उनका मांस भरा होता है, यहाँ पे भी एकदम पूरा दिखने में बहुत प्यारा होता है। आजकल यूथ जिम इसी के लिए वहां आते हैं ताकि उनका ये जो ऊपरी ये जो मांस उभर के आए, यहाँ की जो यूथ है, आज, आज जो यूथ जो जिम मारती है बहुत, जो जिम करती है, यहाँ के मांस उभारने के लिए करती है। पर जो buddha का होता है उनके लक्षणों में होता है कि ये मांस क्या होता है, उनका उभरा होता है, यहाँ का दो मांस, यहाँ का दो मांस, पैरों के नीचे में जो होता है ये जो गैप होता है यहाँ पे उसमें भी मांस भरा होता है, ऐसे दो दो चार पाँच छह, और सातवां मांस जो उनका भरा होता है वो ग्रीवा में अर्थात जीभ में भी क्या होता है, अच्छा उनका मांस भरा होता है। ये सात जनों पे उनका, सात जगह पे उनका मांस भरा होता है, भरा होता है। तो क्यों होता है? तो अपने पूर्व जन्म में नानाविध सुंदर स्वादिष्ट खाद्य भोजन दान, मतलब जब भी भोजन दान करेंगे, किसको भी कुछ खिलाएंगे तो मैं स्वादिष्ट बनाएंगे। वरना कुछ लोग होते हैं ना, बनाना का बना ले कुछ भी, क्या इतना देखना वगैरह, पर वो ऐसा नहीं है। कभी भी कुछ भी देंगे, किसी को भी कुछ भी खिलाएंगे तो ऐसे बनाएंगे कि स्वादिष्ट ही बने और और अच्छे पकवान युक्त बनाते हैं, बहुत कुछ बनाएंगे। कुछ कुछ लोग होते हैं जिनको ऐसा इच्छा होती है अच्छा बना बना के पका पका के खिलाने की। तो ये जो उनके पूर्व जन्म के पुण्य कर्म का फल होता है, इस पुण्य कर्म के प्रताप से उनके इस जन्म में सात जगह पे मांस भरा होता है। और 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 अगर और इस पुण्य कर्म के प्रताप से आ, और इसके इस पुण्य के प्रताप से उनको हमेशा क्या होता है, स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होता है हमेशा। आप देखो कुछ लोगों को हमेशा क्या होता है, कहीं भी जाएंगे, ये कुछ लोगों का पुण्य तो इतना खतरनाक होता है कि वो जब भी पहुंचेंगे तो सामने खाने का समय शुरू होता है, या कि सामने ने कुछ खाने का सा, खाने का सामान लाया स्वादिष्ट, और तभी ये पकड़ हो जाता है, उसको तभी प्राप्त होता है। तो ये उनका पुण्य कर्म का प्रताप होता है कि उनको हमेशा क्या होता है, स्वादिष्ट भोजन प्राप्त होता है। तो क्यों? अपने पूर्व जन्म में उन्होंने लोगों, दूसरों को स्वादिष्ट भोजन दान खिलाया होता है। इसके अलावा ये होता है कर्ण चर, कर चरण मृदु जालता और जाल हस्तपाद, अर्थात जो उनके हाथ पैर होते हैं काफी कोमल होते हैं और काफी सॉफ्ट होते हैं। और इसके अलावा उनकी उंगलियों के बीच में जो होता है जाल, जैसे बतख को दिख रहा है कैसे जाले होते हैं, दिख रहा, वैसे उनकी उंगलियों के बीच में भी क्या होते हैं, ऐसे जाले होते हैं। हमको भी है, अगर आप देखोगे तो है, बस हमारे अंदर में दबे हुए, पर उनके तो ऐसे बाहर होते से जाले, जैसे बतख वगैरह होते हैं ना जाले, वैसे उनको होते हैं। तो क्यों उनको ये पुण्य कर्म होता है? तो ये पूर्व जन्म में वो दान देते हैं, हमेशा प्रिय वचन बोलेंगे, अर्थचर्या, उनकी जो चर्या होती है अर्थयुक्त होती है, और हमेशा व्यवहार क्या करेंगे, समानता का व्यवहार रहेगा उनका। हमारा भी वैसे समानता का व्यवहार होना चाहिए। हम कभी कभार क्या होते हैं, किसी को नीचा देखते हैं, किसी किसी तो अरे इसको ज्यादा कुछ आता नहीं है, यानी मन में से भावना आ जाती है, ये कैसा रहता है, अरे गरीब है, अरे ये उस इलाके का है, ऐसा विचार नहीं करते। सभी को लेके समानता का उनका क्या होता है, व्यवहार होता है। तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से उन्हें लक्षण प्राप्त होता है, और इस लक्षण के प्रताप से उनका जीवन क्या होता है, दीर्घकाल तक लंबा जीवन प्राप्त होता है। अगर ये लक्षण किसी में होगा तो अवश्य उनका उसका जीवन क्या होगा, लंबा होगा।
इसके अलावा ये जो एक लक्षण है उत्सक पाद और उद्वगारता, ये दो लक्षण एक साथ प्राप्त होते हैं। इसमें क्या होता है, उनके जो पाँव के टखने होते हैं वो ऊपर की ओर स्थित होते हैं, ठीक है। और जो उनके जो उनके बाल होते हैं ना वो ऐसे घुंघरालू होते हैं, ठीक है। बुद्ध के बाल घुंघरालू होते हैं कुंडली और बाएं से दाहिनी और कुंडली के सिर होते हैं, यानी बाएं से दाएं की ओर ऐसे घूमे उनके ऐसे गोल बाल होते हैं और ऐसे खड़े बाल होते हैं। याद रखिएगा, जो बुद्ध के बाल उगते हैं ना वो खड़े उगते हैं, और इसीलिए खड़े उगने के कारण, ग्रेविटी के कारण उनके बाल क्या हो जाते हैं, घुंघरालू हो जाते हैं। इसलिए जब बुद्ध ने अपने बाल काटे थे तलवार से, तो ऐसा कहा जाता है कि बुद्ध के बाल काटने के बाद तलवार से उन्होंने बाल काटे तो उनके बाल वो खड़े उगते थे, इसलिए ग्रेविटी के कारण वो ऐसे मोल्ड हो गए और वो हमेशा ऐसे ही फिर चिपके रहे और फिर वो कभी बाल बढ़े नहीं। अगर आपको अगर आपको पता होगा, अगर इस पृथ्वी पे जो भी फल उगता है, कोई भी फल देखिए, मोस्ट ऑफ फल क्या है, गोल है। क्यों? ग्रेविटी के कारण, गुरुत्वाकर्षण के कारण। तो उसी प्रकार उनके जो बाल है वो खड़े उगते हैं, पर खड़े उगने के कारण, ग्रेविटी के कारण उनके बाल क्या होते हैं, घुंघरालू हो जाते हैं और वो बाएं से दाहिने की ओर घुंघरालू हो जाते हैं। अब कुछ कुछ लोगों ने ये सवाल मुझे पूछा था व्हाट्सएप वगैरह पे कि आजकल इंस्टा वगैरह पे बहुत आ रहा है कि जो बुद्ध के सर पे वो जो गोल गोल दिखाते हैं वो इसलिए दिखाते हैं कि जो स्नेल्स है, स्नेल्स वो बहुत धूप में ध्यान करते थे तो उनको हेड स्ट्रोक ना हो, इसलिए 101 या 108 स्नेल ने अपने प्राण दिए उनके सर के ऊपर ताकि उनको हेड स्ट्रोक ना हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। बुद्ध अपने बुद्धत्व के लिए कभी किसी के प्राण का त्याग नहीं ले सकते। दरअसल जब उन्होंने अपनी तलवार से बाल काटे थे तो गुरुत्वाकर्षण के कारण उनके बाल अपने आप ऐसे गोल गोल हो गए थे और चिपक गए थे, इसलिए उनके बाल गोल गोल दिखाते हैं। तो ये एक है। तो ये किस पुण्य कर्म के कारण होता है? अर्थयुक्त तथा धर्मयुक्त बातों का उपदेश तथा निर्देश करते हैं, प्राणियों के हितार्थ एवं सुखार्थ धर्म यज्ञ करते हैं। अर्थात कि वो जब भी बोलेंगे फालतू की बकवास नहीं करेंगे। कुछ कुछ लोग होते हैं ना, चुगली करेंगे, फालतू की बकवास, इधर पिसकी मतलब वगैरह वगैरह करते हैं। पर बुद्ध जब भी कुछ बोलेंगे तो ऐसी बातें करेंगे जिससे सामने वाले का मंगल हो, कल्याण हो, उसका भला हो। ऐसी बुद्ध क्या करते हैं, बातें करते हैं। तो यह कर्म, ये क्रिया करने के पूर्व जन्म में यह कर्म करने के कारण ही उनको ये लक्षण प्राप्त होते हैं। और इस लक्षण के प्रताप से वो काम भोगी लोगों की, अगर चक्रवर्ती सम्राट हुआ है तो काम भोगी लोगों की गणना में सबसे अग्र, श्रेष्ठ, प्रमुख एवं उत्तम माना जाएगा। अगर वो ये हुआ है चक्रवर्ती सम्राट तो क्या होगा, उसको सभी कुछ प्राप्त होगा। जैसे आज देखिए आप अंबानी वगैरह वगैरह, उनको बहुत मतलब धन में सबसे ज्यादा धनवान, सब में हर चीज सबसे अग्र होते हैं, भोग भोग विलास चीजों में सबसे क्या होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं। तो ये लक्षण है कर्म के प्रताप से। और अगर बुद्ध होता है तो सभी प्राणियों में अग्र माने जाते हैं।
तो जो उनको सभी हम बोलते हैं ना कभी कभार, अरे वो देखो कितना मस्त धनवान जी रहा है यार, सब कुछ प्राप्त होता है, कुछ पुण्य नहीं कर रहा, इतना पाप नहीं कर रहा। अरे भले ही इस जन्म में पापी होगा, पर पूर्व जन्म के पुण्य कर्म करने से ये सब प्राप्त हो रहा है। तो जब तक ये उसके लक्षण है, उसके लक्षणों का हिस्सा, इसलिए जीवन भर उसे प्राप्त होगा। वो कितने पाप ना कर ले जन्म में, पर उसको जो कुछ पूर्व जन्म में जो पुण्य कर्म लेके आए उस तब तक ये क्या प्राप्त होते ही रहेगा। फिर इसके अलावा एनी जांग, जो उनकी जांग होती है वो क्या होती है, हिरन के समान होती है, है ना। तो ये क्यों होती है उनकी इतनी सुंदर जांग? तो इसलिए होती है कि शिल्प विद्या आचरण तथा कर्म सत्कार पूर्वक सिखाते हैं। वो इसी तरह सीख सीखते हैं कि सिखाने वाला शीघ्र सीख जाता है। मतलब जब भी किसी को कुछ सिखाएंगे तो उत्साह के साथ सिखाएंगे, सत्कार पूर्वक सिखाएंगे, गौरव के साथ सिखाएंगे। मतलब समझिए हमारे पास कुछ सीखने के लिए आ रहा है तो हम क्या बोलते हैं मन में, अरे यार अभी दिमाग खाएंगे, अरे यार अभी इसको सिखाना पड़ेगा, अरे यार, ऐसा मन करता है ना, मतलब तुरंत मन में यह भाव उत्पन्न हो जाता है। लेकिन वो जब buddha जब बोधिसत्व की अवस्था में होते हैं तब उनके मन में ये विचार नहीं आता है। वो तो बोलते हैं अरे यार आओ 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 चलो क्या प्रॉब्लम है, और सत्कार पूर्वक सिखाता है। मतलब खुद सौभाग्यशाली मानता है कि अरे अरे मेरे को सिखाने का अवसर मिला है। तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से और ऐसे सिखाएंगे, इतने सरल स्वरूप में सिखाएंगे कि इंसान आसानी से आसान रूप में सीख जाएगा। जैसे कि आजकल खान सर जो हिस्ट्री सिखाते हैं, फिजिक्स में एक सर हुए थे, वो ऐसे जो वो लोग सिखाते इस तरीके से कि इंसान आसान सीख जाएगा। तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से उनको एनी जांग प्राप्त होती है। और इस कर्म के प्रताप से, इस लक्षण के प्रताप से अगर वो राजा होते हैं, चक्रवर्ती सम्राट होते हैं, तो क्या होगा, राजा योग्य, जो राजा को जो जो वस्तु मिलने चाहिए वो सब उन्हें अपना प्राप्त हो जाते हैं, है ना। कुछ लोग कैसे कि राजा होने पर भी उन्हें धन नहीं होता उनके राज्य में, या फिर एकदम गिरती अवस्था में राजा बनते, जैसे कि औरंगजेब हमेशा गिरती भी गिरती अवस्था में राजा बना था। लेकिन अगर ये जो जिसमें ये लक्षण होता है, अगर वो राजा बनता है तो उसको राजा योग्य चीजें सब कुछ प्राप्त होता है, बड़ा साम्राज्य, अच्छा महल वगैरह सब कुछ। और अगर buddha हुआ तो buddha होने योग्य वस्तु है जो जो चीवर वगैरह होता है, जो सम, जो पात्र वगैरह होता है वो प्राप्त होता है। जैसे कि हम देखेंगे भगवान का चार या पांच बार पात्र चेंज हुआ है, एक बार सोने का पात्र मिला था, सॉरी एक बार इंद्र ने प्राप्त पात्र दिया था, ऐसे है ना। एक बार उनको अपनी मृत्यु के समय उनको में एकदम चमकीला चीवर प्राप्त हुआ था। तो जो buddha योग्य या भिक्षु योग्य, शमन योग्य जो वस्तु ने वो प्राप्त होती है इस दर्शन के प्रताप से। बस उनको बस सोचना पड़ता क्या चाहिए और उन्हें मिलता है। होता है ना कभी कभार, देखिए कुछ लोग होते हैं कि उनको बस लगता है कि यार काश मेरे पास ये होता, तो कुछ दिनों के अंदर उनको मिल भी जाता है। तो ये उनके पुण्य कर्म का प्रताप है पूर्व जन्म के।
सूक्ष्म छविता, ये लक्षण मुझे बहुत पसंद है buddha का। देखिए, शरीर पर धूल मैल नहीं जमती, शरीर की एक चमड़ी पर एक सूक्ष्म त्वचा मंडी होती है, अर्थात जो उनकी जो शरीर की जो त्वचा होती है उसमें कभी धूल जमेंगी नहीं। जैसे हम पे कैसे धूल जम जाती है, हमें बहुत नहाना पड़ता है, घस घस के नहाना पड़ता है, हमारी स्किन काली हो जाती है वगैरह वगैरह, है ना, मट्टी जम जाती है। अगर आप टिश्यू लोगे तो ऐसा आप निकालोगे तो दिखेगा कितनी आपके इसमें मट्टी धूल वगैरह जमी है। पर buddha की त्वचा के ऊपर एक ऐसी एकदम सूक्ष्म त्वचा ऐसी मंडी होती है, इतनी होती है, ऐसी ऐसी मंडी होती है कि उस पर धूल टिकी नहीं पाती है, तुरंत ऐसे क्या हो जाती है, हट जाती है धूल। तो ये उनका एक लक्षण। तो क्यों? तो अपने पूर्व जन्म में बोधिसत्व होते हुए क्या करते थे वो, जब भी किसी किसी भी अच्छे सत्पुरुष से या बड़े इंसान से हमेशा पूछते थे कि मेरे लिए क्या कुशल है, मैंने क्या करना चाहिए, मैंने क्या नहीं करना चाहिए बनते भगवान, मैंने किया कि कौन सा काम गलत है, कौन सा काम नहीं करना चाहिए, कौन सा काम करना चाहिए, क्या स्वीकार करना चाहिए, क्या स्वीकार नहीं करना चाहिए, क्या देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए। ऐसे पूछ पूछ के हमेशा कोई भी काम करेंगे। कौन व्यक्ति पूछता है? जो अपने जीवन में गलती नहीं करना चाहता, जो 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 हर एक कार्य क्या करना चाहता है, अच्छे से करना चाहता है, वो हमेशा ये सवाल पहले पूछेगा कि क्या कुशल है, क्या कुशल है, मैंने क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, क्या देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए, क्या निर्दोष है, क्या सदोष है, क्या सेवनीय है, क्या असेवनीय है, हमेशा ऐसे पूछता था। हर विद्वान इधर से पूछेगा, क्योंकि हर एक का अपना अपना व्यू पॉइंट होता है ना, दृष्टिकोण होता है। और इसी पुण्य, ऐसा कोई भी काम करने के पहले ये पूछेगा, इसलिए उसका हर एक काम अच्छा हुआ था, अच्छा हुआ करता है। तो जो भी पूछे काम करते लोग, उनका काम हमेशा अच्छा होता है, उनको हानि नहीं देखनी पड़ती है। और इस पुण्य के प्रताप से, इस लक्षण के प्रताप से उन्हें लक्षण प्राप्त होता है। और अगर यदि वो राजा होता है तो क्या होगा, वो महाप्रज्ञावान होगा, विद्वान राजा होगा। जैसे राजा मिलिंद कितना विद्वान था, है ना। तो ये सब बहुत विद्वान होते हैं राजा होने पर भी। इसके अलावा अगर buddha हुए तो महाप्रज्ञा, अति प्रज्ञा, हम तो जानते हैं buddha की प्रज्ञा कितनी सुंदर, कितनी तीक्ष्ण थी उनकी प्रज्ञा। उस समय के बड़े बड़े ब्राह्मण, सारिपुत्र, मोग्गल्यान वगैरह उनकी शरण में आ गए थे। तो ये buddha की ही पूर्व कर्म, पूर्व जन्म। तो ऐसे उन्होंने buddha हुए इसलिए सब प्राप्त नहीं हुआ, बल्कि उनके पूर्व जन्म के कुशल कर्म इतने लंबे समय के, उसके कारण ये सब प्राप्त हुआ है। ऐसे कि दैविक पुरुष थोड़ी थे वो, उन्होंने पुण्य कर्म किया। और ऐसा नहीं कि ये पुण्य कर्म उन्होंने लक्षण प्राप्त करने के लिए किए, ये सुंदरता प्राप्त करने के लिए नहीं, उन्होंने पुण्य कर्म किया तो उन्हें अपने आप ये सब प्राप्त होता गया। तो इसलिए कहते हैं तुम पुण्य कर्म करते जाओ, ये मत सोचो कि मुझे प्राप्त हुआ कि नहीं होगा, आपको सभी कुछ प्राप्त होगा, सुंदरता से लेकर यश प्राप्ति, धन लाभ वगैरह सब कुछ प्राप्त होता है, पर सत्कर्म करो तो सही तुम। और उसका क्रम देखिए कितना प्यारा क्रम है यहाँ पे पता चल रहा है हमें।
इसके अलावा सुवर्ण वर्णिता, ये भी मुझे लक्षण बहुत पसंद है buddha का। इसमें क्या होती है, जो buddha की त्वचा होती है वो गोल्डन कंचन वर्ण किया, सुवर्ण वर्ण मतलब जो सोने रंग की, सोने रंग की, सोने रंग के समान उनकी क्या होती है, त्वचा होती है। यहाँ पे अभी मुझे पता नहीं कौन से गोल्डन होता है, तो मैंने यहाँ पे शेड्स डाले हैं नीचे में, आप देख सकते हैं। इनमें से कुछ शेड होता है गोल्डन उनका। आप देखिए, मैंने देखे अपने जीवन में कुछ कुछ बच्चों के जो बॉडी या कुछ लोगों के बॉडी के बाल जो होते हैं, बॉडी के ऊपर के बाल वो होते हैं गोल्डन। तो ये पुण्य कर्मों का फल ही होता है। तो क्या होता है, अपने पूर्व जन्म में वो कभी भी क्रोध, क्रोध के साथ व्यवहार नहीं करेंगे, तुरंत गुस्सा नहीं हो जाएंगे। किसी को कुछ होता है, हम्म, हैं, तुमको ये समझ में नहीं आता क्या, तुमने कितना गलत काम किया, ऐसा गुस्सा होकर बताएंगे किसको भी कुछ, या गुस्सा होकर व्यवहार करेंगे। पर buddha कभी भी ऐसा व्यवहार नहीं करते, किसी को भी दुख पहुंचाने के लिए प्रयास नहीं करते। कुछ कुछ लोग होते हैं कि दूसरों को दुख पहुंचाने का प्रयास करते, षड्यंत्र करते हैं, चुगली सी कर, चापलूसी करेंगे, दुख पहुंचाएंगे, जालसाजी करेंगे, दूसरों को दुख देने का पूरा पूरा प्रयास करते, मन में द्वेष कभी पैदा नहीं करते अपने पूर्वजन्म में, है ना। और बहुत उद्वेग दिलाने पर भी किसी को कब, कभी किसी पे, मतलब कोई बहुत चिढ़ा रहा है तो भी क्या होते हैं, वो उस पर क्रोधित नहीं होते हैं। इसके अलावा सेमर पीट करते हैं, न किसी को भला बुरा बोलते हैं। और समय समय पे क्या होता है, अच्छे सिल्क वाले कपड़े, मुलायम कपड़े, स्वेटर वगैरह, ब्लैंकेट वगैरह दान करते हैं। तो ऐसे पुण्य कर्म के प्रताप से ही उनको ये त्वचा गोल्डन कलर की स्किन प्राप्त होती है। और इस पुण्य और इस लक्षण के प्रताप से उनको क्या होता है, इस जन्म में अगर ये किसी के पास लक्षण है तो उसको प्रचुर मात्रा में बहुत कपड़े प्राप्त होते हैं। देखो किसी किसी के घर में बहुत ऐसे कपड़े, कोई कोई गरीब होने पर भी उसके पास बहुत सारे कपड़े होते हैं। तो यही उनके पुण्य कर्मों का प्रताप है। और buddha हुए तो जो आ, सुंदर वस्तु का जो दान है, जैसे सूर्य प्रत्येक जीवनदायी वस्तु वर्षा, और जो भी उनको buddha हुए या भिक्षु हुए तो जो भी उन्हें आवश्यक वस्तुएं होते हैं वो उन्हें प्राप्त होते हैं। जैसे किसी किसी के भिक्षु के पास बहुत सारे चीजें उससे प्राप्त होते हैं, तो किसी किसी भिक्षु को कुछ भी प्राप्त नहीं होते। एक किसी कहानी मिलती है अट्ठकथा में कि दो भिक्षु थे, जब दोनों की मृत्यु हुई तो एक दोनों देवलोक में पैदा हुए, क्योंकि दोनों साधना करते, शीलों का पालन करते थे, शीलों का शीलों का अच्छे से पालन किया, साधना किया, दोनों देवलोक में पैदा हुए। पर एक भिक्षु जब आप उत्पन्न हुआ देवलोक में तो वो पूरा नग्न हुआ, उस, उस कपड़े ही प्राप्त नहीं हुए। और दूसरा भिक्षु जो देव के रूप में हुआ उसको सब कुछ प्राप्त हुआ। तो उससे पूछा गया क्यों ऐसा हुआ, तो मैंने अपने पूर्व जन्म में भिक्षु होते हुए कभी कुछ दान नहीं किया, वस्त्र वगैरह, इसी के कर्म के पाप कर्म के प्रताप से मैं यहाँ पे क्या हुआ, देवलोक में हुआ मेरे शीलों के प्रताप से, क्योंकि शील न सुगति यंती, शील सुगति प्राप्त होती है, पर दान कुछ नहीं किया, पुण्य कुछ नहीं किया, वस्त्रों का दान नहीं किया, तो उस कर्म के प्रताप से मुझे भी कुछ वस्त्र प्राप्त नहीं हुए। पर दूसरे भिक्षु ने बहुत दान करा था, किसको भी चीवर दे देगा अपना, कुछ अच्छा का दे देगा, चीवर दान करेगा, वस्त्र दान करेगा, ब्लैंकेट दान करेगा, स्वेटर दान करेगा, टोपी दान करेगा, सॉक्स दान करेगा, तो उस कर्म के प्रताप से वो अच्छा देव के रूप में योनि हुआ। ठीक है, तो ये वो पुण्य कर्म है।
कोश वहित गुप्तता। अभी यहाँ पे एक प्रश्न जो है, ये वो लक्षण है जिसके कारण कोई स्त्री बुद्ध नहीं हो सकती। अगर किसी स्त्री को, मैं ये नहीं कह रहा कि स्त्री बुद्ध हो ही नहीं सकती, स्त्री अनंत हो सकती है, श्रावक बुद्ध हो सकती है, पर सम्यक संबुद्ध नहीं हो सकती। हाँ, अगर उसे सम्यक संबुद्ध होना है तो उसे अगला जन्म क्या करना पड़ेगा, पुरुष का लेना पड़ेगा, तब वो उसे। तो क्यों ये वाला लक्षण है कारण है। ये जो लक्षण है ये अंडकोश को लेकर लक्षण है। जो पुरुष को जो अंडकोश होता है ना, वो अंडकोश जो होता है केश से आच्छादित होता है, तो ये लक्षण सिर्फ पुरुष में होता है, इसलिए बुद्ध पुरुषवाचक शब्द होने के कारण ये वो लक्षण है। तो पुरुष, पुरुष इंद्रिय त्वचा कोश में गुप्त गुफित रहती है इस कारण के वजह से। तो ये क्या होता है, बहुत समय दूर गए परिवार को मिलाते हैं, भाई भाई को मिलाते हैं, भाई बहन को मिलाते हैं, माँ बेटी को मिलाते हैं। तो ये जो है ना, मिला, मिला, मिलाने का जो काम करते हैं, माँ बेटी को, माँ बाप को, है ना। जैसे किसी की शादी हुई है, वो लगता है कि भाई माँ बाप में बनती नहीं है, माँ बेटे में बनती, तो मिलाने का काम करता है। तो मिलाने कर्म के प्रताप से उन्हें कर्म लक्षण प्राप्त होता है, और इस पुण्य के प्रताप से वो बहुत पुत्र वाले होते हैं, उन्हें बहुत बच्चे प्राप्त होते हैं, बहुत बच्चे उन्हें संतानें प्राप्त होती है। और अगर बुद्ध होंगे तो शिष्य उन्हें बहुत प्राप्त होते हैं। तो ये वो पुण्य कर्म है, है ना। तो देखिए, क्योंकि किसी के बच्चे नहीं होते हैं तो किसी किसी को बहुत बच्चे होते हैं, पुत्र की कमी नहीं, बेटी की कमी नहीं, बेटी है तो बेटी मिलती है, पुत्र है तो पुत्र मिलता है। तो ये उन्होंने अपने पूर्वजन्म में लोगों को मिलाने का काम किया, इसलिए आप भी मिलाने का काम कीजिए लोगों को। फिर पंद्रह और सोलह, तो यह जो लक्षण है न्यायग्रोथ परिमंडलता और अनुमज्जानु पार मार्जनता, अर्थात कि न्यायग्रोथ वृक्ष की तरह जितना लंबाई में बढ़ता है उतना ही चौड़ाई में। जैसे न्यायग्रोथ वृक्ष होता है ना, जितना लंबाई में बढ़ता है उतना ही क्या बढ़ता है, चौड़ाई में बढ़ता है। तो बुद्ध का जो शरीर की जो ढाल होती है, ऐसे में अगर आप गिनेंगे बुद्ध के शरीर को और ऐसे में गिनोगे तो उनका क्या होता है, सेम निकलता है लेंथ, आसान नहीं, मतलब सिमेट्री बहुत मेंटेन होती है उनकी बॉडी में, जो समतुलता बहुत अच्छी प्रकार से मेंटेन होती है, है ना। और दोनों हाथ बाजू फैलाने पर ऐसे उनकी ये होती है। तो ये किस वजह से, यह इस योग्य है, यह इस योग्य, यह जानकारी उसे, मतलब कभी भी किसी को कुछ दान करेंगे या किसी कोई वस्तु देंगे तो ये जानेंगे कि हाँ इसको इस वस्तु की आवश्यकता है, देखेंगे कि किस वस्तु की आवश्यकता है, किस वस्तु की आवश्यकता नहीं, हाँ इस भिक्षु को ये वस्तु की आवश्यकता है, हाँ उस भिक्षु को वो वस्तु की आवश्यकता है, ऐसा जानते हुए सबको देंगे। ऐसा नहीं कि सिर्फ देना तो दे देगा कुछ भी उठा के, ऐसा नहीं, वो जान के देगा कि किस किस बात की सबसे ज्यादा आवश्यकता है वो जान लेंगे और वो दान देगा। तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से उन्हें ये शरीर की समतुलता प्राप्त होती है, ये बराबर चौड़ाई लंबाई प्राप्त होती है।
तो इस पुण्य कर्म के प्रताप से और इस लक्षण के प्रताप से उन्हें क्या होते हैं, अत्यधिक वैभवशाली होते हैं, अत्यधिक धनवान होते हैं, है ना। चांदी सोने में एकदम अपना जीवन व्यतीत कर, जैसे बप्पी लहरी है ना, पूरा सोना चांदी। तो ये उनके पुण्य कर्मों का प्रताप होता है। और अगर बुद्ध होंगे तो श्रद्धा शील वगैरह ऐसे पूरे संपत्ति से क्या होते हैं, वो युक्त होते हैं, ठीक है। तो ये सोलह लक्षण आज हमने जाने हैं, ठीक है। तो आज के लिए सोलह लक्षण इतने काफी है, बाकी ये सोलह लक्षण हम कल जानेंगे। दो दिन की क्लास है ना, ऐसे कुल मिला के बत्तीस लक्षण हमारे समाप्त हो जाएंगे। तो आपने देखा अभी तक कि हमने ये सोलह लक्षण देखे, बाकी सोलह लक्षण कल जानेंगे, ठीक है, पार्ट टू में। तो आप देख सकते हैं कि बुद्ध को कितने सुंदर सुंदर, तो आप सोच सकते हैं कि बुद्ध कितने सुंदर होंगे, ठीक है। अगर किसी का प्रश्न होगा तो पूछ सकते हैं। साधु साधु साधु।
साधु साधु साधु।